स्वागत है आपका अपने चानल आरोग्य इंडिया में दोस्तों अगर आपने चानल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले सब्सक्राइब करें और जो बैल आइकन आपको दिख रहा है उसको प्रेस जरूर करें दोस्तों खूब सूर्थी का सभी के जीवन में अपना अपना महत्व होता है लेकिन पुरुषों की तुलना में महिलाओं के लिए ये महत्व दुगना हो जाता है महिला चाहे 20 साल की हो या 40 साल की सभी अपने आप में बेस्ट दिखने के प्रयासों में लगी रहती है अक्सर देखा जाता है कि हमारी त्वचा एक उम्र के बाद अपना निखार खोने लगती है उम्र जैसे जैसे बढ़ती है हमारी त्वचा पर कई प्रकार की रेखाएं दिखाई पढ़ने लगती है असल में हमारी शरीर की त्वचा पर प्रती एक दिन कुछ न कुछ प्रभाव पड़ते हैं ये प्रभाव हमारी त्वचा को बाहरी तथा भीतरी रूप से प्रभावित करते हैं आपको बता दें कि त्वचा पर ये प्रभाव हॉर्मोन्स में परिवर्तन, धूम्रपान और तनाव जैसी चीजों के कारण आते हैं आज हम आपको इन ही से जुड़े कुछ घरेलू उपाए बताएंगे जहां तक बात बढ़ती उम्र की है तो उसको रोका तो नहीं जा सकता लेकिन यदि हम अपने जीवन में कुछ आदतों को बदल ले या अपना ले तो हम बढ़ती उम्र के परिवर्तनों से काफी हद तक छुटकारा पा सकते हैं चलिए इनी आदतों के बारे में विस्तार में जानते हैं तनाव ना सिर्फ हमारे जीवन को बलकि हमारी त्वचा को भी प्रभावित करता है तनाव के कारण हमारे चहरे पर बढ़ती उम्र के साथ पढ़ने वाली रेखाएं जल्दी ही आनी शुरू हो जाती है इसके साथ ही हमारे चहरे पर जुर्या भी आने लग जाती है यदि आप अपने चहरे का सौंदर्य बनाए रखना चाहती है तो आप तनाव को अपने जीवन पर हावी ना होने दें तनाव से आपके हॉर्मोन भी असंतुलित हो जाते हैं इस कारण आपका सौंदर्य प्रभावित होता है इसलिए तनाव को जल्दी से अलविदा कह दीजिए दोस्तों नींद आपके जीवन, मन तथा आपके शरीर पर अपना पूरा प्रभाव डालती है यदि आप पूरी नींद नहीं ले पाते हैं तो इसके कारण आप पूरे दिन तनाव में रहेंगे तनाव के कारण आपकी स्किन भी प्रभावित होगी तथा आपके हॉर्मोन्स में भी परिवर्तन आएगा इसी कारण आपका सौंदर्य भी प्रभावित होगा पूरी नींद ना ले पाने के कारण आपका मन तथा आपका शरीर बुरी तरह से प्रभावित होता है इसलिए आपको हमेशा पूरी नींद लेनी चाहिए ताकि आप अपने सौंदर्य को बरकरार रख सकें अगर आप नियमित रूप से व्यायाम करते हैं तो आपका सौंदर्य हमेशा बना रहेगा महिलाओं को अपनी फिटनस का पूरा ध्यान रखना चाहिए महिलाओं यदि नियमित रूप से व्यायाम करती हैं तो उनकी तवचा जवां बनी रहती है आप व्यायाम से एक घंटे पहले तीन से चार ग्लास पानी जरूर पिएं और व्यायाम में साइक्लिंग को भी शामिल करें इसके अलावा आप योगा भी कर सकती है सूर्य नमस्कार आपकी त्वचा तथा आपके शरीर के लिए बहुत ज्यादा लाब दायक होता है दोस्तों आपके मन में सदर सकारात्मक विचार होनी चाहिए असल में जैसे विचार आपके मन में होते हैं आपके चहरे पर भी उसका वैसा ही असर दिखाई पड़ता है आपके मन के विचार आपके शरीर और कार्यों को भी प्रभावित करते हैं इसलिए यदि आप साकारात्मक तथा खुशनुमा विचार अपने मन में रखेंगे तो आपका चहरा भी हमेशा खिला-खिला रहेगा और साथ ही आपका हर काम भी सही तरीके से संपन्न हो जाएगा तो दोस्तों अगर आप भी चाहते हैं कि बढ़ती उम्र की परचाईया आपकी त्वचा और आपके चहरे से वो चमक न चीने तो हमारे बताए हुए इन नुस्खों को जरूर अपना कर देखें हेल्दी हिट और फिट रहने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा चानल आरोग्य इंडिया सुअस्थ भारत की सुअस्थ परंपरा को धन्यवाद